बिस्मिल्ह रह्मानिर रहीम, स्सलामुलेकूम, दोस्तों हम ने ये 12 वूल्ट, 3 अम्पेर का अड़ाप्टर ओपन किया हुए, यहां पर आप देख सकते हैं कि आउटपुट में इसके वूल्टेज़ 12 वूल्टेज़ और 3 अम्पेर का ये अड़ाप्टर है जिसे हमने ओप किया हुए है, हमारे अक्सर दोस्तों ने कॉमेंट किया था कि अगर हम SMPS के वूल्टेज़ को इंक्रीज कर सकते हैं, तो इस तरह अड़ाप्टर के वूल्टेज़ को किस तरह से इंक्रीज कर सकते हैं, हम यहां पर इसे 220 वूल्टेज़ देगे सबसे पहले आपको इसके व 220 Voltages में इंकरदी हैं और Output में यहां पर आप मेल्टीमितर पर देख सकते हैं कि हम इस वकाट 12.2 Voltages । यह adaptive 3 राट 2 का बारा वल्ड का aडप्टर 12.2 Voltages हमें Output में दे रहा है। अब हम इसके Voltages कहो 13 14 15 Voltages में किस तरह से increase करें कि हम यहां पर आपको इस все-15 voltages gì bigger के दिखाते हैं आपकोा इन्क्रीज क्रके एक दिखाते हैं किए कि एक लेक सकते हैं कि इसके उल्टेज को मैं क्लिज version लगा Kenny यह नियां पर आपको यह समट्राशिस्टर नजर आरा है यह टी ल चार सो इक इस टालजिस्टर रही है यह को कपलर में जा रही है यहां पर इस आडाप्टर में यह SMD लगा हुआ है अक्सर आडाप्टर में यह दूसरा आम नार्मल ट्रांजिस्टर भी लगा होता है जो तीन लेग का ट्रांजिस्टर होता है जैसे के A1015 या C828 इसमें यह SMD लगा हुए हमने इसकी एक नमबर और दो नमबर पिन पर रिजिस्टन्स को जोइंड करना है यहां पर इन दो पॉइंट पर हमने रिजिस्टन्स लगानी है एक नमबर और दो नमबर पॉइंट पर और इसकी तीसरी लेग जो है वो कपलर में जा रही पर आपने करना की हम यहां पर 10 किलो ओम की रिजिस्टन्स लगाएंगे question 431 ऑफर और देख सकतें कि हमने यह 504 की क्रिए और हम आरजिك तोर पर इस तर पर एपने एड़ीक बारए divs के एक नमबर और दो नमबर और चैकर करके आपको इसके वोल्टेज चेक करवाते हैं हम मल्टी मेटर पर रिजिस्टेंस की वैल्यू को चेक करते हैं मुल्टी मेटर आप देख सकते हैं कि 10.0 किलो ओम के हमारी रिजिस्टेंस है चलिए हम रिजिस्टेंस को जोइंट करते हैं और बाद में इसके वोल्टेज को चे चाहें कि कि इस लघाने करते हैं कि यह यह अमारा आडव्ट्राइक है हम अब मल्टी मीटर को वल्टेजिस की रेंज बेंड बाज लगार तरा अमैं उस्कार के म्लटी मीटर पर हमें यह यहां कंदरहिया आठों अपने हुट यह मिली रहा है दस क्लों अम के रेजिस्टन्स लगाने पर इस धरभ रेजिस्टन्स की वैलियू को इंक्रीज या डिक्रीज करके इसके वोल्टेज़ को अप या डाउन कर सकते हैं अब बारतले लगाने पर हमें ये 12 वॉल्ट का डाप्टर हमें 15 शरयाथ वोल्टेज़ दे रहा आ है दोस्तो आप इस तरह 12 वोल्ट के किसी भी अडाप्टर के वोल्टेजिस को इंक्रीज या डिक्रीज कर सकते हैं दोस्तो वीडियो को लाइक कर दीजिए चैनल पे नए हैं तो चैनल को सबस्क्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल घंटी को दबा कर आल पे क्लिक कीजिए क्योंकि हम अपने इस चैनल पर SMPS मजर बोर्ड, LCD, LED टीवी की रिपेरिंग वीडियो अपलोड करते रहते हैं अब तक के लिए इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अल्ला हाफिज